नमस्कार आप देखरें रब्जी लाइब आज के मौर्निंग बुलेटन में मैं हाजुर हुनीदी सिंग आपके साथ बढ़ते हैं दिन भर की खास खबरों की ओर विधान सवा में नीता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने फिर भरस्टाचार और अपराग को लेकर बिहार सरकार पर निशाना साथा है उन्होंने कहा कि बिहार में राजनीतिक अस्थिर्टा की इस्थिति है इसके चलते प्रसासनिक राजकता बढ़ रही है और बिहार में भ्रष्टाचार और अपरात तेजी से बढ़ रहा है और इसका पालन करना चाहिए धर्म पर कुछ भी कहने से पहले ऐसे बयानों से बचना भी चलिए चिराग पासवान की लोग जनसत्ती पार्टी ने एक बड़ा एलान किया है लोग जनसक्ती पार्टी राम विलास ने कहा कि चिराग पासवान हाजीपूर्चे चनाल लड़कर पिता के गिनेज वर्ल्ड रिकॉर्ड को तोड़ेंगी इसके तहर चिराग ने अपने चाचा पसुपती के छेत में बड़ा सक्ती प्रज़र्शन करेंगी भारत के साथ पंगा लेना मालदीप को महंगा पड़ता दिख रहा है क्योंकि मालदीप के राश्चपती की कुर्सी जाने के आसार में है विपक्षिदल भरके गए है और उन्होंने एक बरा कदम भी उठाया है नरेंद मोधी वुद्वार को बाइप्रें गुजरात समीत का उधातन करेंगे यह समीत 10 से 12 जन्वरी तक होगी और इस समीत में थीम गेटवी टू दफ प्यूचर है इसमें समीत में 34 भागीदार देश के 16 भागीदार संगतन हिसा लेंगे और बता दिये इसके अलावा 133 देश के राजनितिक और राजनेक कारवार और मंत्री भी सामित हो इपी में सप्पा प्रभूग अकलेश यादव कॉंग्रेश को लगतार आखी दिखा रहे हैं तो वही देश के सबसे पुरानी पाटी भी उन्हें काबू करने के लिए बैलेंस गेम खेलती नजर आरे हैं अखलेश को काबू करने के लिए कॉंग्रेश अब मायवती कार्ड खेलती भी खही हैं अब खबर खेल जगर अफगानिस्तान की खिलाब T20 सिरिस के लिए विराट कोहली और रोहित सर्मा की टीम में बापसी हुई है इस बात की पूरी संभावना है कि यह दोनों दिग्दस अगामी T20 विस्व कप में भारतिय टीम का हिस्सा लेगी कोली रोहित के भारतत को ट्रिकेट विस्व कप 23 के फाइनल में पोचानी की एहम भूम का निभाई थी पटना की मुईनलुक हग स्टेडियम में सनीबार को बिहार गिनवाजों ने मुंबई की पहली पारी दूसरी क्यामन में निपट ली है लेकिन जबाब बिहार के बलेबाजों को उसके भी तगरा मिला है बिहार के शब बलेबाजों नवासी रन पर पवेलियन लॉट चुके है आज इसका तीसरा दिन अब ख़बर मनुरंजन जगरी कंदर अभिनीता यस कीजिव के जरीए देश वर दुनिया भर में फेमस हो गए उन्होंने बिते दीन यानी आठ जन्वरी को अपना 38 जन्म दीन मनाया और इसे दिन अभिनीता के तीन फ्रांस की मौत हो गए जबकि तीन घायल अवस्था में अस्पताल पहुचने या उनके लिए एक दुखा जन्म दीन था क्योंकि उनके तीन प्रसंसक अपने जन्म दीन के लिए बैनर लगाते हुए समय पर विजली के चपेट में आ गए इसके बाद आप जन्म दीन के बैनर लगाते हुए उनके तहट मौत हो गए इस घटा में तीन लोग घायल हो गए है जो फिलाल अस्पताल में भरती हैं यश उनका हालचा लेने के लिए अस्पताल ये गए अग खबर डालेंगे मौसम की मिज़ाज की हार कपा देने वाले जन्जीवन ठहर से कई है लोगों का ठंड के मारे घर से निकलना दुश्वार हो गया है बतादी मौसम बीभार के प्रदेश में ठंड से बढ़ने की बात कहे गई है घरे कोहने को लेकर औरेंज अलट भी जारी किया गया है पटना गया शपड़ा भागलपूर मुशपरप छोड़ा